Hi friends, welcome to Abida's kitchen. आज मैं फिर से आपके लिए एक नई recipe लेकर आई हूँ। आज हम बनाने वाले हैं dhaba style masala dum aloo की recipe और इस recipe में डलने वाला खास मसाला भी मैंने इसमें शेयर किया है। तो वीडियो को बिना किसी स्किप के एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बिना किसी देरी के फटाफट से शुरू करते हैं ये मसाला dum aloo की recipe.
तो यहाँ पे मैंने ये मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इन्हें दो पीसेस में कट कर लिया है और बॉईल करके ले लिया है। तो अब हम इन्हें marinate करेंगे, डालेंगे haldi, red chilli powder, साथ में डालेंगे हाफ टी स्पून नमक और ये है ginger garlic paste. तो इन सभी को बहुत अच्छे से मिक्स करना है हमारे को और अपने आलू को हम रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए marinate होने के लिए। dum aloo में डालने के लिए हमने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले लिए हैं। इसमें है सौंफ, काली मिर्ची, दालचीनी, लौंग, ज़ीरा, ये दो छोटी इलायची हैं और ये है धनिए के दाने कुछ। तो सबसे पहले हम इनको रोस्ट करेंगे। यहाँ पे मैंने पैन रख दिया है, तो इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे रोस्ट कर लेंगे। तो इसे लगातार चलाते हुए हम इसे रोस्ट कर लेंगे और आप देखेंगे तीन से चार मिनट में ये अच्छे से रोस्ट हो गया है। गैस ऑफ करेंगे और हम इसका पाउडर बना लेंगे। दरदरा सा ही पाउडर बनाना है। दूसरा हमने लिया है ये एक चम्मच बेसन, इसे भी हमें रोस्ट करना है। तो बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसको रोस्ट करेंगे, तो इसमें भी आपके पाँच से छः मिनट लग जाएगा। इस तरह लगातार चलाते हुए हम इसको रोस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए ये भी रोस्ट हो गया है, इसे निकाल लेंगे हम। साथ में उसी पैन में मैंने चार बड़े चम्मच तेल लिया है और तेल के गर्म होते ही हम इसमें आलू डाल देंगे। हमें आलू को इसमें अच्छा क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इनको अच्छे से सभी तरफ से पलट पलट के क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से आप इन्हें बीच बीच में पलटते रहिए। तो पाँच से छः मिनट हम इन्हें अच्छी तरह, जब तक ये सभी तरफ से अच्छे से गोल्डन और क्रिस्पी नहीं हो जाते हैं, हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। इसी तरह से देख सकते हैं आप, ये रेडी हो गए हैं और अब हम इनको निकाल लेंगे। तो यहाँ मैंने कढ़ाई ली है और उसमें वो जो बचा हुआ तेल था हमारा मसाले वाला वो डाल दिया है और साथ में एक चम्मच तेल मैंने इसमें और ऐड किया है। और उसमें जो भी मसाला या आलू के जो भी पीसेस थे उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें ऐसे ही रहने दीजिए। तो अब हम इसमें डालेंगे जीरा, हींग, कसूरी मेथी और इनको हम हल्का सा ऐसे फ्राई कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे ये एक मीडियम साइज़ का प्याज है जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है।
इसे डाल देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई होने देंगे। तो जब तक हमारा प्याज फ्राई हो रहा है इसमें हमें एक दही का मसाला भी रेडी करना है। तो इसको इस तरह से छोड़ देंगे हम और यहाँ पे हम दही का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो ये मैंने आधा कप दही ली है और इसमें हम डाल देंगे वो रोस्टेड बेसन और साथ में वो जो मसाला हमने रोस्ट किया था उसको मैंने इस तरह से पीस लिया है, इसे भी मिक्स कर देंगे। इससे हमारी जो दही है जब हम उसे प्याज में ऐड करेंगे तो वो फटेगा नहीं और बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा इससे हमारे dum aloo में। तो ये देखिए थोड़ा सा हम प्याज को और फ्राई करेंगे एक से दो मिनट। जैसा आप देख सकते हैं हमारी प्याज काफ़ी अच्छे से गुलाबी हो गई है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे haldi, dhaniya Powder, लाल मिर्च, इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये दही वाला मसाला। और इस टाइम फ्लेम हम बिल्कुल लो कर देंगे। जब भी आप मसाले में दही डालें बिल्कुल हमारे को फ्लेम या तो लो कर देनी चाहिए और अगर ज़्यादा तेल गर्म है तो ऑफ़ कर देनी चाहिए। तो तेल मेरा परफेक्ट था तो लो फ्लेम करने से ही देखिए काम चल गया। और अब हम इसमें आधी कटोरी के करीब इसमें पानी ऐड कर देंगे। ये देखिए, और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसको पाँच मिनट के लिए ढककर इस तरह से इसको फ्राई होने देंगे, जिससे कि सारे मसाले, ऑयल वगैरह आपस में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए पाँच मिनट बाद हमारी जो ग्रेवी है आप देख सकते हैं ये थिक हो गई है। देखिए इसने तेल भी छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो यहाँ पे एक चम्मच या स्वाद अनुसार नमक डालिए आप और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे आलूओं को। तो इस टाइम हमारी जो फ्लेम है वो लो टू मीडियम ही है। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। और इस स्टेज पे मैं इसमें डाल रही हूँ करीब एक कटोरी पानी। तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे हम और इसे ढककर 10 मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे। तो 10 मिनट बाद ये देखिए हमारे dum aloo बनके तैयार हैं। ये देखिए कितने डिलीशियस लग रहे हैं। आ रहा है ना मुंह में पानी आप लोगों के, देख रहे हैं ना आप, है ना बिल्कुल डिलीशियस, एकदम dhaba style में। बस ये रेडी है। और अब हम लास्ट में इसमें ऐड करेंगे धनिया।
फैंटास्टिक, लवली। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको सर्व करते हैं। चलिए तो लीजिए फ्रेंड्स, मसाला dum aloo बनके तैयार हैं हमारे। लग रहे हैं ना डिलीशियस, माउथ वाटरिंग, एकदम टेम्पटिंग लग रहे हैं। मतलब मुझे तो बताते हुए भी मुंह में पानी आ रहा है, एकदम यम बने हैं। आप इसे पूड़ी के साथ, पराठों के साथ, किसी के साथ भी सर्व कीजिएगा, बहुत ही डिलीशियस लगने वाला है। तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मैं मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.